एक मिनट।
नमस्कार दोस्तों, गुड इवनिंग। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल career pariwar में। मैं मुकेश कुमार आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। चलिए आज का क्लास हम लोग स्टार्ट करते हैं। कल जो क्लास हुई थी वो मैथ की क्लास हुई थी, ठीक है, और काफ़ी अच्छा था। आ, कल लगभग ठीक दिख रहा था बोर्ड पर आप लोग को, और हम कोशिश कर रहे हैं कि जल्द से जल्द आप सभी के लिए एक डिजिटल बोर्ड की व्यवस्था की जाए और जिस पर काफ़ी अच्छे तरीके से आप सभी की क्लास होगी, फिर किसी प्रकार की समस्या नहीं होगी, चाहे वो मैथ हो, चाहे वो आपका समान अध्ययन हो, डी एल एड हो या रीजनिंग हो, किसी प्रकार का क्लास आपका उसमें दिक्कत नहीं होगा। और उसके बाद फिर और भी विस्तारपूर्वक आप लोग को क्लास उसमें करवाया जाएगा। आप लोग से एक ही रिक्वेस्ट था कि आप लोग थोड़ा सा सहयोग कीजिएगा ताकि अधिक से जल्द से जल्द लिया जा सके बोर्ड, क्योंकि बोर्ड खरीदने में बहुत ज़्यादा खर्च आता है, इस वजह से ही आप सभी को थोड़ा सा रिक्वेस्ट किया जा रहा है, है ना। हमारे ग्रुप में बहुत सारे साथी जुड़े हुए हैं, लगभग दो हज़ार लोग उसमें जुड़े हुए हैं और उसमें बहुत कम ही लोग अभी तक सहयोग किए हैं दोस्तों। तो आप लोग थोड़ा सा सहयोग कीजिए, है ना, क्योंकि उसमें खर्च ज़्यादा, अगर दस बीस पचास हज़ार तक उसमें खर्च होता तो मैं खुद ही उसको लगा लेता, ठीक है, लेकिन उसमें ज़्यादा खर्च होता है, इस वजह से आप सभी से मांगा जा रहा है। आज हम लोग दोस्तों देखेंगे टेस्ट नंबर आपका नाइन, जिसमें लगभग सौ महत्वपूर्ण ज्योग्राफी का सवाल यहाँ पर देखने वाले हैं। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। आज का सवाल जो है ये ज़्यादा करके आज पर्वतों से सवाल आपको देखने को मिलेगा। भारत से, बिहार से, विश्व से जितने भी महत्वपूर्ण पर्वत से संबंधित प्रश्न हैं वो सारा आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हम लोग क्लास। आज का जो टेस्ट होगा उन नौ नंबर टेस्ट होगा और दोस्तों नौ बजे से डेली आप सभी की क्लास भी होती है रात में। आप सभी लोग जल्दी से लाइव आ जाइए और जुड़ जाइए और वीडियो को थोड़ा सा लाइक भी कर दीजिएगा, अपने अपने दोस्तों को शेयर भी कर दीजिएगा। ये जो नंबर दिख रहा है आप लोग को seven eight five seven eight two four three one zero, ये नंबर दोस्तों हमारा व्हाट्सएप नंबर है। आप इस नंबर पे मैसेज कर सकते हैं और हमारे ग्रुप में जुड़ सकते हैं। इसी नंबर पर जो लोग सहयोग करना चाहते हैं तो प्लीज़ दोस्तों आप लोग ज़रूर सहयोग कीजिएगा। और जो हमारे नए साथी हैं अभी तक हमारे ग्रुप में नहीं जुड़े हैं, अगर आपको नोट्स चाहिए, पी डी एफ चाहिए तो आप हमें इस नंबर पे मैसेज कीजिए। उसमें मात्र तीन सौ इक्यावन चार्ज है, आप पेमेंट करके हमारे ग्रुप में जुड़ सकते हैं और सभी पी डी एफ नोट्स आप प्राप्त कर सकते हैं। हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कीजिएगा, career pariwar। और टेलीग्राम में दोस्तों बहुत जल्द आप सभी को क्वेश्चन भी देखा जाएगा, मिला जाएगा, मिलेगा उसमें। अभी तो आपको मिल रहा था, बहुत कम मिल रहा था, लेकिन उसमें भी हम धीरे धीरे करके शुरू करेंगे।
चलिए आज का हम लोग पहला सवाल देख लेते हैं। पहला सवाल क्या कह रहा है कि अवरोधी पर्वतों को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है। देखिए अवरोधी पर्वत, कल आप लोग, कल नहीं परसों हुआ था ज्योग्राफी का क्लास ना, तो परसों जो क्लास हुआ था उसमें भी आप लोग को इस पर्वत के बारे में थोड़ा सा बताया गया था, यानी कि अवरोधी पर्वत। देखिए कुछ ऐसे पर्वत जो होते हैं, जैसे कि मान लिया जाए ये कोई आपका भू भू है, स्थल है, ठीक है, और इसका जो बीच का जो भाग है ना, ये बीच का भाग क्या हो गया, धंस गया। बीच का भाग क्या हो गया दोस्तों, ये धंस गया और कहाँ चला गया, ये नीचे चला गया, ठीक है। और इस प्रकार से जो पर्वत का निर्माण होता है इसको कहते हैं अवरोधी पर्वत, है ना, और या फिर इसी को कहा जाता है भ्रंशोत पर्वत, ठीक है। पिछले क्लास में एक क्वेश्चन आप लोग को बताए थे कि पृथ्वी के आंतरिक शक्तियों के फलस्वरूप धरातल के किसी भाग में भ्रंश या दरार पड़ जाने से बनने वाले पर्वतों को ब्लॉक पर्वत कहते हैं, है ना, या फिर उसी को भ्रंशोत पर्वत भी आप कह सकते हैं। चलिए अगला सवाल आपका देख लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है दोस्तों। दूसरा नंबर प्रश्न क्या कह रहा है कि ऊंचे पर्वतों पर अपरदन या घर्षण क्रिया के होते रहने से उनके स्वरूप में व्यापक परिवर्तन हो जाता है तथा वे एक अवशेष के रूप में बचे रहते हैं। पर्वतों के इस रूप को किस नाम से जाना जाता है? देखिए ये किस पर्वत के बारे में चर्चा कर रहा है दोस्तों। आप भारत के बारे में जानते हैं तो भारत में एक पर्वत है ऐसा, अरावली पर्वत, नाम सुने होंगे अरावली पर्वत। तो अरावली पर्वत जो है ये अब कैसा पर्वत है? पहले ये मोड़दार पर्वत था, पहले कैसा पर्वत था? मोड़दार पर्वत था, लेकिन अब ये कैसा पर्वत बन गया है? अवशिष्ट पर्वत बन गया है। क्यों? क्योंकि ये जो ऊंचे पर्वत है ना, ये अपरदन और घर्षण क्रिया के फलस्वरूप क्या हो गया, ये मतलब कि अपरदन होते होते अब ये छोटा हो गया है, बहुत छोटा हो गया है घर्षण क्रिया की वजह से। ये बहुत पुराना पर्वत है। दुनिया की अगर पूछा जाए कि सबसे पुरानी पर्वत कौन सी है तो वो हो जाएगा आपका अरावली पर्वत, ठीक है। अरावली पर्वत कहाँ है दोस्तों? तो ये गुजरात से लेकर के दिल्ली तक ये आपका फैला हुआ है। दिल्ली का जो राष्ट्रपति भवन है ना, वो भी अरावली पर्वत के ही रायसीना हिल पर आपका स्थित है, ठीक है। तो इससे बहुत सारा प्रश्न आपको बनता है। अवशिष्ट पर्वत, अरावली पर्वत कैसी पर्वत है? अवशिष्ट पर्वत है। पहले ये मुड़दार पर्वत थी, है ना। और देखिए एक क्वेश्चन यहाँ से और पूछा जाएगा कि अरावली की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो अरावली की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है दोस्तों, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मैं इसके बारे में थोड़ा सा आगे आप लोग को बताने वाला हूं, आप लोग ज़रूर से नीचे कमेंट करते चलिएगा। प्रश्न कह रहा है अगला कि परवर्ती या फिर अवशिष्ट पर्वत को किस अन्य नाम से जाना जाता है। देखिए परवर्ती पर्वत या फिर अवशिष्ट पर्वत। अभी बताया ना अवशिष्ट पर्वत किसे कहते हैं, तो अवशिष्ट पर्वत या परवर्ती पर्वत इसी को कहते हैं दोस्तों घर्षित पर्वत। घर्षित मतलब कि ये घर्षण के वजह से, अपरदन के वजह से ये पर्वत क्या हो गई, तो काफ़ी छोटा हो गई है। अरावली पर्वत जो थी ना, पहले बहुत बड़ी पर्वत थी, लेकिन अब ये मान लिया जाए कि पहले इतनी बड़ी थी तो अब ये इतना बड़ा रह गया है, है ना, बहुत छोटा हो गया है धीरे धीरे करके। ये आपका, आपसे ये कभी सवाल पूछा गया था कि अरावली की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो वो है दोस्तों आपका कौन सी चोटी, उसका नाम है गुरु शिखर। क्या नाम है? गुरु शिखर नाम है। एक सवाल आपसे और है कि गुरु शिखर की ऊंचाई कितनी है, जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं कि धरातल के ऊपर मिट्टी, कंकड़, बालू, लावा इत्यादि के निरंतर एक ही स्थान पर जमा होने से बनने वाली पर्वत को क्या कहते हैं। देखिए क्या कह रहा है कि धरातल पर ना क्या हो रहा है, अपरदन क्रिया के वजह से मिट्टी, कंकड़, बालू, लावा क्या हो रहा है, निरंतर क्या हो रहा है दोस्तों, तो एक स्थान पर जमा हो रहा है। अगर एक स्थान पर जमा होते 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 क्या बन जाएगा, जमा होते होते क्या बन जाएगा, तो एक पर्वत का निर्माण हो जाएगा। और इस पर्वत को कहेंगे संग्रहित पर्वत। क्या कहेंगे इस पर्वत को? संग्रहित, मतलब कि बहुत सारे चीज़ों का यह संग्रह है और इसे संग्रहित पर्वत कहते हैं। देखिए इस पर्वत को आप अवसादी पर्वत, अवसादी पर्वत भी आप इसको कह सकते हैं, अवसादी चट्टान है ना, अवसादी पर्वत कह सकते हैं इसको, ठीक है। चलिए हम चलते हैं अगला सवाल। आपसे ये कभी प्रश्न पूछा गया था कि अरावली की सबसे ऊंची चोटी तो गुरु शिखर, और गुरु शिखर की ऊंचाई भैया कितना है, तो सत्रह सौ बाईस मीटर। याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है कि गुरु शिखर की ऊंचाई है सत्रह सौ बाईस मीटर। रट लीजिएगा, नहीं याद है तो नोट कर लीजिएगा, ठीक है। जब तक नोट करना नहीं सीखिएगा ना, आगे नहीं बढ़ पाइएगा, ठीक है। जो चीज़ आपको नहीं याद होता है उसको नोट कर लिया कीजिए, एक रफ कॉपी रखिए, उसमें नोट करते चलिए। चलिए अगला सवाल देखते हैं। कह रहा है कि भूपटल में किसी स्थान के अंदर से ऊपर की दिशा में उभार होने के कारण जिन पर्वतों का निर्माण होता है उसे क्या कहते हैं। क्या कह रहा है कि भूपटल में किसी स्थान के अंदर से क्या कह रहा है, ऊपर की दिशा में उभार हो रहा है। मान लीजिए ये भूपटल है तो अंदर से क्या हो रहा है दोस्तों, ऊपर की दिशा में उभार हो रहा है, तो इससे जो पर्वत का निर्माण होता है इसको कहते हैं गुंबदाकार पर्वत। ये सब प्रकार है पर्वतों के, तो ये आपको याद रखना पड़ेगा, गुंबदाकार पर्वत। अगला सवाल है दोस्तों कि किस पर्वत शिखर को गॉडविन ऑस्टिन कहते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल है, गॉडविन ऑस्टिन, इसको कहते हैं केटू। और केटू कहाँ स्थित है दोस्तों, तो काराकोरम। कहाँ है? काराकोरम पर्वत श्रेणी में, काराकोरम पर्वत श्रेणी में केटू स्थित है, है ना। काराकोरम पर्वत श्रेणी की जो ऊंची चोटी है ना, उसको कहते हैं केटू। एक सवाल आपसे कि केटू की ऊंचाई कितनी है, जल्दी से कमेंट करके बताइए कि केटू जो है इसकी ऊंचाई कितनी है। एक सवाल यहाँ से और पूछा जाता है कि भारत में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, या फिर भारत की सबसे ऊंची पर्वत कौन सी है, तो वो कौन सी है दोस्तों? केटू ही है आपका भारत की सबसे ऊंची चोटी। इसकी ऊंचाई आप नोट कर लीजिएगा आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर, ठीक है, आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर। एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन ये रहेगा कि भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, है ना। केटू कौन, के, केटू के बारे में आपको क्या बताए कि भारत की सबसे ऊंची चोटी केटू। और क्वेश्चन पूछेगा कि भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कंचनजंगा। याद रखिएगा, भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कंचनजंगा। कहाँ है कंचनजंगा? तो सिक्किम में है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है कि विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा है। अब आ जाइए विश्व में, तो विश्व का सबसे ऊंचा जो पर्वत शिखर है वो तो माउंट एवरेस्ट ही है, है ना, आपको पता है। और माउंट एवरेस्ट जो है वो हिमालय की ही चोटी है। हिमालय तो आपका बहुत बड़ा है, पच्चीस सौ किलोमीटर में फैला हुआ है आपका हिमालय, है ना। हिमालय जो है पच्चीस सौ किलोमीटर में फैला हुआ है, लेकिन हिमालय की जो सबसे ऊंची चोटी है इसको क्या नाम दिया गया है? Mount Everest. और माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? तो अगला सवाल आपका यही है, और इसकी ऊंचाई है आठ हज़ार आठ सौ पचास मीटर, ठीक है, आठ हज़ार आठ सौ पचास मीटर। पुराने वाले किताब में आप पढ़िएगा तो आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर आपको देखने को मिलेगा। तो आप घबराइएगा नहीं, क्योंकि हिमालय पर्वत जो है ना ये अभी भी ऊपर की ओर उठ रही है, इसके वजह से ये धीरे धीरे चेंज हो गया है आपका, ठीक है। नए नए जो एन सी ई आर टी जो बुक है उसमें आपको यही देखने को मिलेगा दोस्तों, ठीक है। चलिए, तो वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप लोग, इतने लोग लाइव आ चुके हैं तो सभी लोग थोड़ा सा एक बार लाइक बटन को दबा दीजिएगा, है ना, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है आपका कि एवरेस्ट की अवस्थिति का पता लगाने वाले तत्कालीन भारत के किस महासर्वेक्षक के नाम पर इसका यह नाम पड़ा है। देखिए, एवरेस्ट की अवस्थिति मतलब कि एवरेस्ट जो चोटी है इसका पता किसने लगाया, तो बहुत अच्छा आदमी था ये, इसका नाम था सर जॉर्ज एवरेस्ट, और इसी के नाम पर इसका नाम पड़ गया दोस्तों एवरेस्ट, माउंट एवरेस्ट, ठीक है। यह पहले तो हिमालय पर्वत था, लेकिन एवरेस्ट के बारे में पता नहीं था, इसका खोज किसने किया तो सर जॉर्ज एवरेस्ट ही किए, है ना, और इन्हीं के नाम पर ये माउंट एवरेस्ट नाम पड़ गया। तो ये भैया रट लीजिएगा आप। चलिए अगला प्रश्न है कि माउंट एवरेस्ट को पहले किस नाम से जाना जाता था, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। तो माउंट एवरेस्ट को जो पहले जाना जाता था दोस्तों वो चोटी पंद्रह के नाम से जाना जाता था, ठीक है, चोटी पंद्रह के नाम से।
चलिए अगला है कि माउंट एवरेस्ट को तिब्बत में किस नाम से जानते हैं? इसको तिब्बत में अलग नाम से जानते हैं, नेपाल में इसको अलग नाम से जानते हैं, जो आपको एग्जाम में बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो तिब्बत में इसको जानते हैं दोस्तों चोमोलंगमा। क्या कहते हैं तिब्बत में माउंट एवरेस्ट को? चोमोलंगमा कहते हैं। और माउंट एवरेस्ट को नेपाल में क्या कहते हैं? तो सागर माथा कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं? सागर माथा। और तिब्बत में चोमोलंगमा। ठीक है, याद रखिएगा, है ना। और सभी लोगों को याद भी होगा, बहुत सारे लोगों को जिनको नहीं याद है तो थोड़ा सा आप ध्यान दीजिएगा। अगला है कि माउंट एवरेस्ट की चोटी पर सर्वप्रथम पहुंचने का श्रेय किन्हें है? बताइए, सबसे पहले माउंट एवरेस्ट की चोटी पर किसने पहुंचा और उन्होंने कब इस चोटी पर फतह किया था? समय भी बताना है, मतलब कि आपको ईस्वी भी बताना है। तो उनका नाम था एडमंड हिलेरी और तेंजिंग नोर्गे। ठीक है, ये कब चढ़े थे दोस्तों? उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में। कमेंट बॉक्स में आप लोग को छाप देना है कि एडमंड हिलेरी कहाँ के हैं और तेंजिंग नोर्गे कहाँ के हैं। ठीक है, ये दोनों कहाँ के हैं, ये भी क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछा जाता है, तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में इसको छाप दीजिए। अगला सवाल है आपका कि माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली महिला। अब बताइए कि पहली महिला कौन थी दोस्तों? बहुत इंपॉर्टेंट, ये सब सवाल जो है ना फेवरेट क्वेश्चन है और बार बार ये आपको पूछा जाता है। तो पहली जो चढ़ने वाली थी उसका नाम था जुको तेबई और ये थी जापान की। ठीक है, जुको तेबई कहाँ की थी? जापान की थी। और ये कब चढ़ी थी? तो नाइनटीन सेवेंटी फाइव में। नेक्स्ट है कि पहली भारतीय महिला जो उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में एवरेस्ट पर पहुंची थी, पहली भारतीय महिला, तो ये और भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो उनका नाम था बछेंद्री पाल। क्या नाम था? बछेंद्री पाल। उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में दोस्तों पहली भारतीय महिला थी जो एवरेस्ट को फतह की थी। नेक्स्ट है कि सर्वाधिक अठारह बार, है ना, सर्वाधिक अठारह बार एवरेस्ट पर चढ़ने का रिकॉर्ड किसके नाम है दोस्तों? इसका काम ही यही है, एवरेस्ट पर चढ़ना उतरना, तो इनका नाम है अप्पा शेरपा। क्या नाम है? अप्पा शेरपा। नेक्स्ट है कि पहले विकलांग व्यक्ति। अब विकलांग वाला भी आपको पूछा जाता है, दिव्यांग, विकलांग नहीं दिव्यांग से नाम से जानिए कि पहले दिव्यांग व्यक्ति जो कृत्रिम टांग के जरिए नाइनटीन नाइंटी एट में एवरेस्ट पर चढ़ने में सफलता सफल रहे थे दोस्तों। पहले विकलांग व्यक्ति कौन थे जो उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी में चढ़े थे? उनका नाम था टॉम वाइटेकर और ये अमेरिका के थे, है ना, टॉम वाइटेकर। ठीक है, अगला प्रश्न है कि विश्व का सर्वाधिक विस्तृत अवरोधी पर्वत कौन सी है? देखिए अवरोधी पर्वत आपको पहला सवाल आज ही बताए थे कि अवरोधी पर्वत को ही भ्रंशोत पर्वत के नाम से भी जाना जाता है। और ये जो क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रश्न क्या है कि विश्व का सर्वाधिक अवरोधी पर्वत यानी कि अवशिष्ट पर्वत कौन सी है? तो उसका नाम है सियरा नेवादा। क्या नाम है? सियरा नेवादा उसका नाम है दोस्तों, भ्रंश विश्व की सबसे भ्रंशोत पर्वत।
एक चीज़ हमें आप बताइए कि ये जो विश्व की सबसे अवरोधी पर्वत जो है, भ्रंशोत पर्वत जो है दोस्तों, ये सिएरा नवादा जो है ये कहाँ है? तो याद रखिएगा ये स्पेन में है। कहाँ है ये? स्पेन में है आपका। ये क्वेश्चन आपको पूछा गया है। नेक्स्ट है कि विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला या पर्वतमाला कौन सी है? तो आपको पता है कि दुनिया की सबसे लंबी है ना, तो लंबी इसका नाम है एंडीज। और एंडीज पर्वत श्रृंखला कहाँ है? तो ये आपको पड़ता है दक्षिण अमेरिका में। कहाँ है? दक्षिण अमेरिका महादेश में है आपका एंडीज पर्वत श्रृंखला, ठीक है, हाँ याद रखिएगा। और ये बहुत लंबा है, पूरा एकदम ऊपर से लेकर के पूरा नीचे दक्षिण अमेरिका में फैला हुआ है आपका। नेक्स्ट सवाल है आपका कि एंडीज पर्वत की सबसे ऊंची चोटी, जैसे कि हिमालय की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट है, उसी प्रकार से एंडीज की सबसे ऊंची चोटी का नाम है एकांकागुआ। क्या नाम है? एकांकागुआ नाम है, ठीक है। क्या नाम है? एकांकागुआ। मैं दो तीन बार बोल देता हूं ताकि आप लोग को सुन के भी याद हो जाएगा। अगला है कि विश्व की सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी या पर्वतमाला कौन सी है? तो विश्व की सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी या पर्वतमाला का नाम है दोस्तों हिमालय। क्या नाम है? हिमालय पर्वत। सबसे ऊंची तो यही है ना, माउंट एवरेस्ट है ना, और ये है आपका हिमालय पर्वत श्रेणी या पर्वतमाला। अगला है कि विश्व में किस प्रकार के पर्वतों की संख्या अधिक है? अधिक पूछा गया है कि कौन सी पर्वत श्रृंखला ज़्यादा मात्रा में है, तो वो है अवशिष्ट पर्वत। और अवशिष्ट पर्वत के बारे में तो आपको काफ़ी डिटेल से बता दिए। भारत में जैसे कि अवशिष्ट पर्वत कौन सी है? अरावली पर्वत, बहुत लंबी पर्वत है, गुजरात से लेकर के राजस्थान और दिल्ली तक आपको फैला हुआ है। दिल्ली का जो राष्ट्रपति भवन है रायसीना हिल, वो भी अरावली पर्वत का ही भाग है और राष्ट्रपति भवन भी है अरावली पर्वत पर ही बना हुआ है, ठीक है, ऊंचाई पर बना हुआ है। कभी दिल्ली गए होंगे तो देखे होंगे आप, ठीक है। चलिए, तो ये हो जाएगा आपका अवशिष्ट पर्वत सबसे अधिक मात्रा में है। अगला है कि संसार का सबसे पुराना पर्वत कौन सा है दोस्तों? तो देखिए मैंने आपको तो बता दिया था कि संसार का जो सबसे पुराना पर्वत है वो है अरावली पर्वत, है ना, याद रखिएगा अरावली। और इसकी सबसे ऊंची चोटी का क्या नाम है? तो गुरु शिखर, और गुरु शिखर की ऊंचाई सत्रह सौ बाईस मीटर, ठीक है। और गुरु शिखर है कहाँ दोस्तों? तो राजस्थान में है, ठीक है। कहाँ है? राजस्थान में है गुरु शिखर आपका, ये भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है आपका कि विश्व में चौदह सर्वाधिक ऊंची चोटियां किस पर्वत श्रेणी में स्थित है? तो विश्व में चौदह जो सर्वाधिक ऊंची चोटियां हैं ना, वो आपको हिमालय पर्वत में ही है, ठीक है। हिमालय पर्वत में ही ऊंची ऊंची चोटियां हैं दुनिया की, ठीक है। हिमालय पर्वत श्रृंखला क्या है? तो ये तीन भागों में हिमालय पर्वत श्रृंखला आपको बताए थे पहले भी कई बार, तीन भाग में ये बटा हुआ है आपका। सबसे जो उत्तरी वाली जो हिमालय पर्वत श्रृंखला है इसको कहते हैं आपको महान हिमालय।
है ना। इसी को महान हिमालय या फिर हिमाद्री हिमालय भी इसको कहा जाता है। बीच वाला जो है दोस्तों इसको कहते हैं मध्य हिमालय, ठीक है, या फिर इसको हिमाचल हिमालय भी कहा जाता है। और सबसे जो दक्षिण वाला है ना इसको कहते हैं शिवालिक हिमालय, ठीक है। तो ये नाम आप याद रखिएगा, इसको बांटा गया है तीन भाग में। और जो सबसे पुराना हिमालय है वो है महान हिमालय, उसके बाद मध्य हिमालय यानी कि हिमाचल हिमालय, और उसके बाद है शिवालिक हिमालय। शिवालिक हिमालय को पाद हिमालय भी कहा जाता है, ठीक है, पाद हिमालय भी कहा जाता है, क्योंकि ये पर्वतों के सबसे नीचे वाले हिमालय है, सबसे बाद वाला हिमालय है, सबसे बाद में जो इसका निर्माण हुआ है वो शिवालिक हिमालय का ही निर्माण हुआ है। अगला सवाल अब चलते हैं हम। प्रश्न कह रहा है कि भारत की सबसे लंबी पर्वत, तो वहाँ का विंध्याचल हो जाएगा, ठीक है। विंध्याचल जो हो दोस्तों ये भारत की सबसे लंबी पर्वतमाला है। देखिए हिमालय जो है ना वो भारत की नहीं है, हिमालय तो लंबी है कि हिमालय आपका तिब्बत में भी है, हिमालय नेपाल में भी है, तो भारत की यहाँ पर पूछा गया है, तो क्वेश्चन में थोड़ा सा गौर कीजिएगा, हिमालय मत मार दीजिएगा, विंध्याचल हो जाएगा आपका। नेक्स्ट है कि अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी, तो ये तो आपको ही बता दिए गुरु शिखर, इसकी ऊंचाई सत्रह सौ बाईस मीटर। अगला है कि हिमालय की उत्पत्ति किस भूसन्नति से हुई है? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है दोस्तों। देखिए आज जो हमारी पृथ्वी है, है ना, आज जो हमारी पृथ्वी है इसमें सात महादेश है। कितने महादेश हैं? सात महादेश है। लेकिन ये सातों महादेश दोस्तों आज से करोड़ों वर्ष पहले क्या थे, तो आपस में जुड़े हुए थे, ठीक है, आपस में जुड़े हुए थे ये सातों महादेश। इसको कहा जाता था पेंजिया। क्या कहते थे इसको? इसको पेंजिया कहा जाता था, है ना। सातों महादेश आपस में जुड़े हुए थे और इस पेंजिया के बीचों बीच में एक सागर था दोस्तों। ये हमारी पृथ्वी है, इसके बीचों बीच में एक सागर थी जिसको कहा जाता था टेथिज सागर। क्या नाम था इसका? टेथिज सागर इसका नाम था। जैसे कि ये आपको ऑप्शन में दिया गया है टेथिज सागर। और ये जो टेथिज सागर है, है ना, इसके बीच, इसके ऊपर वाले जो भाग था इसको कहते थे अंगारा लैंड। इसको क्या कहा जाता था? अंगारा लैंड। और जबकि दक्षिण वाला जो भाग है इसको कहते थे, पेंजिया के दक्षिण वाला भाग, इसको कहा जाता है गोंडवाना लैंड। क्या कहते थे? गोंडवाना लैंड इसको कहते थे दोस्तों, ठीक है। लेकिन जब इसमें मोड़ पड़ने के वजह से, आंतरिक आंतरिक मतलब कि शक्तियों की वजह से, इसमें मोड़ पड़ने की वजह से जो सातों महादेश है ये क्या हो गए, धीरे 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 करके अलग हो गए। अभी भी जितने महादेश हैं ना, एशिया, अफ्रीका, यूरोप, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, है ना, तो जितने महादेश हैं अभी भी, वो भी दोस्तों अभी भी एक दूसरे के ऊपर चढ़ रहे हैं, एक दूसरे से दूर की ओर जा रहे हैं, एक दूसरे से नज़दीक आ रहे हैं, है ना। तो ये आपको ज्योग्राफी में आगे बहुत डीप अगर पढ़िएगा तो वहाँ आपको समझ में आएगा।
यहाँ जो क्वेश्चन पूछा गया है कि हिमालय की जो उत्पत्ति हुई है वहाँ पहले क्या था, तो हिमालय की जहाँ पर अभी उत्पत्ति हुई है ना वहाँ पहले टेथिस सागर था। ठीक, क्या था? टेथिस सागर, ठीक है, टेथिस सागर यहाँ पर लिखा हुआ है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, छपेगा एग्जाम में। अगला है कि कौन सा पर्वत महाद्वीपीय जल विभाजक के रूप में जाना जाता है, तो वो है रॉकीज पर्वत। ठीक है, रॉकीज पर्वत जो है ये महाद्वीपीय जल विभाजक के रूप में जाना जाता है। ठीक है, और वीडियो अच्छा लग रहा हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा मेरे भाई, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और आप लोग सहयोग ज़रूर कीजिएगा। जितने लोग देख रहे हैं प्लीज़ आपसे विनती है सहयोग कीजिए, ताकि मैं जल्द से जल्द थोड़ा सा अगर कुछ सहयोग आ जाता है तो मैं अपने तरफ से भी मिला करके एक डिजिटल बोर्ड ले लूँगा, और उस पर पढ़ाने का मज़ा ही कुछ और है, आप लोग को पढ़ने का मज़ा ही कुछ और है। जो हमारे पुराने साथी हैं, जो बहुत दिनों से जुड़े हुए हैं, हमें पता है कि वो ज़रूर सहयोग करेंगे, और कुछ लोग सहयोग किए हैं लेकिन बहुत कम किए हैं, है ना। थोड़ा सा आप लोग और सहयोग कीजिए, आप लोग टीचर हैं, आप लोग एक शिक्षक हैं, आप लोग समझ सकते हैं। ठीक है, अगर मेरे पास उतना रहता तो मैं आप लोग से मांगने नहीं जाता, ठीक है, मैं खुद ही लगा लेता और अपने खाने पीने के लिए मांग मांग रहा हूँ, आपको पढ़ाने के लिए मांग रहा हूँ। ठीक है, तो मेरा नंबर जो है आपका seven eight five seven eight two four three one zero, ठीक है, इस नंबर पे आप लोग सहयोग कीजिएगा थोड़ा सा, ठीक है, जितनी आपकी इच्छा हो सके। ऐसे कोई इसमें लिमिट नहीं है, फिक्स नहीं है कि आपको सौ रुपया करना है, दो सौ करना है, पाँच सौ करना है, हज़ार करना है, जितनी आपकी इच्छा हो आप इसमें सहयोग करें, ताकि थोड़ा सा मैं जल्द से जल्द ले सकूं और अच्छे तरीके से आप लोग को और भी क्लास करवावें, ताकि आप लोग का रिजल्ट हो। ठीक है, रिजल्ट हो, पैसा मायने नहीं रखता है दोस्तों, एक बार रिजल्ट हो जाएगा ना फिर पैसा कोई बड़ी चीज़ नहीं है। हम देखते हैं दोस्तों अगला सवाल आपका। प्रश्न क्या कह रहा है कि अवरोधी या भ्रंशोत पर्वतों के निर्माण के दौरान नीचे धसे भाग को क्या कहते हैं। देखिए अभी आपको बताए थे ना कि जो ये अवरोधी पर्वत होते हैं या फिर भ्रंशोत पर्वत इसको कहा जाता है, तो इसका जो भाग नीचे धंस जाता है ना, ये बताए थे ना कि जैसे कि ये कोई भूभाग है, भूभाग है, इसका बीच वाला भाग क्या हो गया, बीच वाला भाग किसी आंतरिक शक्ति के वजह से क्या हो गया, ये नीचे टूट करके धंस गया। तो ये जो नीचे धंस गया दोस्तों, ये जो धंस गया है तो इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं रिफ्ट घाटी। क्या कहते हैं इसको? रिफ्ट घाटी कहते हैं। और भारत में जो आपका नर्मदा नदी और ताप्ती नदी जो है, है ना, यही रिफ्ट घाटी से होकर के बहती है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि नर्मदा नदी किस घाटी से होकर के बहती है, तो ये रिफ्ट घाटी से होकर के बहती है आपका। और इसके वजह से ही ये मतलब इसकी जो धारा है नर्मदा नदी और ताप्ती नदी की काफ़ी तीव्र है और ये डेल्टा का निर्माण नहीं करती है।
जो भी इसके अंदर मलबा होता है वो मतलब कि अरब सागर में जाकर के ढकेल देती है। इससे ज्वार नदमुख का निर्माण होता है आपका, ठीक है, समझ रहे हैं। चलिए हम चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपका। अगला सवाल है दोस्तों कि विश्व की सबसे लंबी रिफ्ट घाटी, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि विश्व की सबसे लंबी रिफ्ट घाटी कौन सी है, तो उसका नाम है जॉर्डन नदी रिफ्ट घाटी, है ना, जॉर्डन नदी रिफ्ट घाटी। कमेंट करके बताइए कि जॉर्डन नदी आखिर कहाँ बहती है, ठीक है, बताइएगा कमेंट करके कि जॉर्डन नदी कहाँ बहती है। अगला सवाल है कि धरातल के ऐसे ऊंचे उठे भाग, ठीक है, धरातल के ऐसे ऊंचे उठे भाग जो अपने समीपवर्ती धरातल से पर्याप्त ऊंचे होते हैं, है ना। मान लीजिए कि ये धरातल है, इसके बगल में ये क्या है, ऊंचा उठा हुआ भाग है, ठीक है, ऊंचा उठा हुआ भाग है। तो कह रहा है कि ऐसे ऊंचे पर्याप्त ऊंचे होते हैं तथा जिसका शीर्ष भाग क्या होता है, चौड़ा होता है और सपाट होता है, उसे क्या कहते हैं। जैसे कि इसका शीर्ष भाग क्या है दोस्तों, चौड़ा है और क्या है, सपाट है, तो इसको कहेंगे पठार। क्या कहा जाता है, पठार। अभी देखिए मैं आप लोग को एक चीज़ बताता हूँ यहाँ पर, ठीक है, एक चीज़ बताता हूँ क्या बनाने वाला हूँ। जैसे कि देखिए ये ये क्या है, इसको क्या कहेंगे, इसको कहेंगे आपका पर्वत। क्या कहेंगे इसको, पर्वत कहेंगे। पठार किसको कहते हैं, पर्वतों के जो ऊपर ऊपर की जो भाग होती है ना, ये वाला भाग, ये आपका नुकीला होता है, ठीक है, ये आपका क्या होता है, नुकीला होता है। लेकिन जो पठार होता है ये ऊपर वाला भाग क्या होता है, तो ये सपाट होता है, ठीक है। और पठार जो होता है दोस्तों इसकी ऊंचाई ज़्यादा नहीं होती है, बस धरातल से थोड़ा सा ये ऊंचा होती है, इसको पठार कहते हैं। और ये वाला भाग क्या हो गया, ये वाला भाग हो गया आपका मैदान, है ना, ये वाला क्या हो गया आपका मैदान हो गया। तो ये पर्वत हो गया, ये आपका पठार हो गया और ये आपका मैदान हो गया, समझ गए। चलिए हम चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। आपका नेक्स्ट सवाल क्या कह रहा है, नेक्स्ट प्रश्न है आपका आ, कि ज्वालामुखी क्रिया के फलस्वरूप बने पठार को क्या कहते हैं। तो ज्वालामुखी क्रिया से बना है तो इसको कहेंगे ज्वालामुखीय पठार, है कि नहीं। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है कि नदियों द्वारा बहा करके लाए गए नदियों द्वारा बहा करके लाए गए निक्षेपों से बने पठार को क्या कहेंगे। देखिए नदी जब निकलती है कहाँ से निकलती है, तो अधिकतर नदियाँ कहाँ से निकलती है, तो पर्वत से निकलती है। पर्वत से मान लीजिए कि यहाँ से नदी निकली, नदी निकली तो जब नदी बह रही है पर्वतों पर से तो इसकी धारा क्या रहेगी दोस्तों, बहुत तीव्र रहेगी। पर्वत पर मिट्टी है, कंकड़ है, बालू है, पत्थर है, है ना, पेड़ है, पौधे हैं, बहुत सारा चीज़ है। तो यहाँ पर से ये नदी क्या करती है, अपने साथ इसको दहाते हुए चलती है, बहाते हुए चलती है। तो उसका जो बहाते हुए आती है, जब ये धरातल पे आती है तो जब ये आगे बढ़ती है ये नदी, है ना, जब ये नदी आगे बढ़ती है तो इसका धारा क्या हो जाता है, धीमा हो जाता है। और ये क्या करती है, धीरे धीरे जितने भी इसमें अपरदन की क्रिया, अपरदन जो भी इसमें अवशिष्ट था वो क्या कर रहा है, धीरे धीरे करके इसको जमा करते हुए जा रहा है। तो इसको जमा करने से जो पठार का निर्माण हुआ है उसको कहेंगे जलीय पठार। उसको क्या कहते हैं, जलीय पठार कहा जाता है। अगला सवाल है कि वायु के परिवहन व निक्षेपण के फलस्वरूप बने पठार को क्या कहते हैं। देखिए वायु से भी, वायु क्या है तो परिवहन के दूत हैं। परिवहन के तीन चार दूत हैं आपका, एक तो वायु हो गया, एक नदी हो गया, दो महत्वपूर्ण दूत है आपका वायु का। एक तो मनुष्य तो है ही, है ना, मनुष्य तो है ही आपका अपरदन के दूत, ठीक है, और ये परिवहन के दूत भी कह सकते हैं इसको, और निक्षेपण का आपका। वायु क्या करता है ना कि एक स्थान से कोई चीज़ है इसको उड़ा करके दूसरे स्थान पर ले जा करके जमा कर देता है। आपको यहाँ नहीं समझ में आ रहा है ना, लेकिन आप राजस्थान में जाइएगा ना तो जब वहाँ आंधियाँ आती है तो यहाँ पर बालू का ढेर उठा करके यहाँ पर ले जा करके पटक देगा, यहाँ पर पूरा बड़का पठार बन, मतलब कि यहाँ पूरा ढेर ही बन जाता है, है ना। तो ये आप देखने को मिलेगा दोस्तों, जहाँ बहुत तेज हवाएं चलती है वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा इस प्रकार की चीज़ें, ठीक है। तो जो वायु से परिवहन और निक्षेपण के बाद जो पठार का निर्माण होता है उसको कहते हैं वायव्य पठार। क्या कहते हैं? वायव्य पठार, मतलब कि वायु से बनी हुई पठार, है ना। दूसरा है कि हिम नदी के अपरदन और निक्षेपण से जो पठार बनता है उसको हिम नदीय पठार कहते हैं। हिम नदी मतलब क्या होता है? हिम मतलब क्या होता है? बर्फ। हिम मतलब क्या होता है? बर्फ। और नदी का मतलब नदी तो समझ ही रहे हैं, यानी कि बर्फ की नदियाँ। तो बर्फ की नदी जो बहती है ये भी अपरदन करती है और निक्षेपण, निक्षेपण मतलब होता है जमाव। निक्षेपण का मतलब क्या होता है? जमाव, मतलब कि एक स्थान से उठा करके दूसरे स्थान पर ले जा करके जमाव करता है और उससे जो पठार का निर्माण होता है उसको कहते हैं हिमनदीय पठार, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सवाल हम देख लेते हैं। नेक्स्ट है कि शुष्क प्रदेशों में स्थित पठारों को क्या कहते हैं? शुष्क प्रदेश जो क्या हो, सूखा प्रदेश हो, वहाँ कहेंगे शुष्क है तो शुष्क पठार, सिंपल ही भाषा में है कि नहीं, इसमें तो कुछ याद करने की भी जरूरत नहीं है, बस समझने की जरूरत है। अगला है कि सघन वर्षा के क्षेत्रों में स्थित पठारों को क्या कहते हैं? सघन वर्षा मतलब कि यहाँ पर जो वर्षा की मात्रा है दोस्तों वो ज़्यादा है, है ना, यहाँ पर जो वर्षा की मात्रा क्या है, ज़्यादा हो रही है, तो इसको कैसा रहेगा, आर्द्र रहेगा। अब जहाँ पर ज़्यादा वर्षा होगा तो वो मौसम क्या होता है, पूरा आर्द्र हो जाता है, नमी हो जाता है, तो वो आर्द्र पठार हो जाएगा आपका, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि ध्रुवीय प्रदेश। अब देखिए ध्रुवीय प्रदेश का मतलब क्या हुआ कि जैसे कि नब्बे डिग्री नॉर्थ है और नब्बे डिग्री साउथ आपका, है ना, नब्बे डिग्री उत्तरी ध्रुव और नब्बे डिग्री दक्षिणी ध्रुव। तो ये जो ध्रुवीय क्षेत्र है यहाँ पर क्या होता है, सालों भर बर्फ ही बर्फ यहाँ पर जमी हुई रहती है, या फिर हिमाच्छादित भाग मतलब कि हिम से पूरा भरा हुआ भाग यहाँ पर पाए जाने वाले जो पठार है दोस्तों इसको हिम पठार कहेंगे। अब हिम ही हिम है वहाँ पर, बर्फ ही बर्फ है, तो वहाँ पर हिम पठार हो जाएगा आपका, ठीक है। चलिए अगला है कि गुंबद आकार के पठार को क्या कहेंगे। गुंबद आकार का भी पठार होता है, गुंबद जैसा, है ना, गुंबद की तरह, तो गुंबद आकार पठार को कहेंगे गुंबदाकार पठार कहेंगे। कटे छटे पठार को क्या कहते हैं, तो विच्छेदित पठार कहते हैं, है ना। जो कटा छटा पठार है, थोड़ा सा यहाँ है, फिर कटा है, फिर यहाँ है, फिर कटा है, यहाँ है, तो इसको कहेंगे विच्छेदित पठार। नेक्स्ट है कि सीढ़ी आकार के पठार को, आकार जो है ना दोस्तों ये सीढ़ी के आकार का भी होता है, ठीक है। तो सीढ़ी आकार के जो पठार होता है इसको कहते हैं सीढ़ी नुमा पठार, है ना। ये आपको देखने को सभी मिल जाएगा आपको तिब्बत के पठार में आपका, ठीक है।
नेक्स्ट है कि वैसे पठार जो अपनी जीर्णावस्था की प्राप्ति के बाद पुनः और अधिक ऊंचे रूप में उभर आते हैं उसको क्या कहते हैं। देखिए जो पठारें हैं, जैसे कि हिमालय पर्वत के बारे में भी आप देखें कि हिमालय पर्वत अभी भी ऊपर की ओर उठ रही है, है ना। पहले हम लोग पढ़ते थे आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर, आज हम पढ़ रहे हैं आठ हज़ार आठ सौ पचास मीटर। यानी कि ये जो हिमालय पर्वत है ये दिन प्रतिदिन क्या है, ऊपर की ओर उठ रही है, ठीक है, ऊपर की ओर ये उठ रही है। तो वही यहाँ पर पठार के बारे में भी कह रहा है कि ये जो पठार है अपनी जीर्णावस्था प्राप्त कर लिया है, लेकिन फिर भी ये अधिक ऊंचे रूप में उभर आते हैं, तो इसको कहते हैं पुनर्युवन पुनर्युवनित पठार इसको कहा जाता है आपका, ठीक है। तो ये चीज़ आप याद रखिएगा। अगला है कि विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है तथा समुद्र तल से इसकी ऊंचाई कितनी है। बहुत इंपॉर्टेंट छपेगा एग्जाम में कि दुनिया का जो सबसे ऊंचा पठार है वो है पामीर का पठार। देखिए बहुत सारे लोग कंफ्यूज कर जाते हैं क्या कि पामीर का पठार अलग है और तिब्बत का पठार अलग है। भैया दोनों एक ही है, ठीक है। पामीर का पठार और तिब्बत का पठार दोनों एक ही है, ठीक ना, आप कंफ्यूज नहीं कीजिएगा। और इसकी जो ऊंचाई है ना ये बहुत ज़्यादा ऊंचा है। पठार का ऐसे इतनी ऊंचाई नहीं होती है, लेकिन उसकी जो ऊंचाई है दोस्तों छः हज़ार मीटर तक लगभग इसकी ऊंचाई है, ठीक है। तो ये पामीर पठार की जो ऊंचाई है चार हज़ार आठ सौ पचहत्तर मीटर इसकी ऊंचाई है। और जो ऊंचाई मापी जाती है दोस्तों ये समुद्र तल से मापी जाती है, तो ये आप याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला है कि विश्व का सर्वाधिक विस्तृत पठार कौन सा है। तो विश्व का जो सर्वाधिक विस्तृत पठार है वो है तिब्बत का पठार। दुनिया का सबसे बड़का पठार यही है, है ना, दुनिया से सब दुनिया का सबसे बड़का पठार यही है तिब्बत का पठार। और इसको दोस्तों विश्व की छत भी कहा जाता है। तिब्बत का पठार को क्या कहते हैं, याद रखिएगा, विश्व की छत। छपता है ये सब क्वेश्चन एग्जाम में, तो विश्व की छत भी इसको कहते हैं। और इसका जो विस्तार है ना ये दो लाख वर्ग किलोमीटर इसका विस्तार है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है कि किस पठार को विश्व की छत, तो अभी आपको बता दिए पामीर की पठार, है ना। ऑप्शन में तिब्बत की पठार भी रहेगा तो तिब्बत पठार भी आप मार सकते हैं। अगला है कि ग्रीनलैंड का पठार किस महासागर के उत्तर में स्थित है। देखिए ग्रीनलैंड के बारे में आ, पल पहले परसों सॉरी परसों आप लोगों को बताए थे कि विश्व का सबसे बड़ा जो द्वीप है दोस्तों वो ग्रीनलैंड है, है ना। ग्रीनलैंड क्या है, तो विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है। ग्रीनलैंड पर किसका अधिकार है ये क्वेश्चन पूछा जाता है, तो डेनमार्क का अधिकार है, ठीक है। ग्रीनलैंड पर किसका अधिकार है, डेनमार्क का अधिकार है, ये आप याद रखिएगा। और सबसे बड़ा द्वीप आपका यही है। द्वीप किसे कहते हैं, द्वीप किसे कहते हैं, तो वैसा क्षेत्र, वैसा भू क्षेत्र जिसके चारों ओर क्या हो, तो जल ही जल हो, उसको कहेंगे द्वीप कहेंगे, ठीक है, याद रखिएगा। और ये जो ग्रीनलैंड है ये अटलांटिक जो महासागर है दोस्तों इसके उत्तर में है, है ना, अटलांटिक महासागर के उत्तर में है। आप देखिएगा ऊपर में मिलेगा आपको, है ना, जैसे कि यहाँ पर यूरोप महादेश है तो यूरोप महादेश के यहाँ पर बगल में मिलेगा, और यहाँ पर आपको मिलेगा उत्तरी अमेरिका महादेश आपका, ठीक है। चलिए देखिए अटलांटिक महासागर को ना अंध महासागर भी कहा जाता है, ये भी आपको कभी कभी अंध महासागर भी देगा तो कंफ्यूज मत कीजिएगा। अटलांटिक महासागर की आकृति अगर पूछ लिया जाए कैसी है तो एस अक्षर की है, ठीक है, कैसी है, एस अक्षर की इसकी आकृति है अटलांटिक महासागर की। अगर पूछा जाए कि हिंद महासागर की आकृति कैसी है तो हिंद महासागर की आकृति दोस्तों त्रिभुज की आकृति की है। अगर पूछ लिया जाए कि प्रशांत महासागर की आकृति कैसी है तो प्रशांत महासागर की आकृति ओ अक्षर की है, यानी कि वृत्त की आकृति भी आपको लिख सकता है और वो अक्षर भी लिख सकता है, जीरो भी लिख सकता है, ठीक है, तो याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है कि ग्रेट बेसिन का पठार, ग्रेट बेसिन का पठार किन नदियों के बीच स्थित है बताइए। ग्रेट बेसिन का पठार जो है ये कोलोराडो और कोलंबिया नदी के बीच में है, ठीक है, कोलोराडो और कोलंबिया। अगला है दोस्तों कि तिब्बत का पठार किन पर्वतों के बीच में है, तो तिब्बत का पठार जो है ये हिमालय और क्यूनलुन पर्वत के बीच में है, ठीक है, कहाँ कहाँ बीच में है, तो हिमालय और क्यूनलुन पर्वत के बीच में है। कौन सा पठार, तो तिब्बत का पठार, जिसको विश्व की छत भी कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट है कि ब्राज़ील के पठार का आकार किस प्रकार का है। अब देखिए ब्राज़ील का पठार, अब ब्राज़ील कहाँ है तो आपको पता होना चाहिए कि ब्राज़ील जो है ये दक्षिण अमेरिका में है, ठीक है, दक्षिण अमेरिका में है। दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा देश जो है वो ब्राज़ील ही है आपका, ब्राज़ील, ठीक है। और यहाँ किस यहाँ का जो पठार का आकार किस प्रकार का है तो ये त्रिभुज आकार का है, ठीक है, कैसा है, त्रिभुज के आकार का है आपका। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों आपका कि बोलीविया का पठार किस पर्वतमाला के क्षेत्र में है, तो एंडीज पर्वतमाला। और एंडीज के बारे में अभी आपको बताए थे कि दुनिया की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला कौन सी है, तो वो एंडीज पर्वत श्रृंखला है, ठीक है। एंडीज पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी का क्या नाम है, जल्दी से कमेंट में छापिए आप लोग, अभी आपको बताए थे। अगला है कि किस पठार को यूकन का पठार भी कहते हैं, क्योंकि यह यूकन व उसके सहायक नदियों द्वारा निर्मित है, तो इसका नाम है अलास्का का पठार आपका, ठीक है, अलास्का का पठार। नेक्स्ट है कि ग्रेट बेसिन का पठार के दक्षिण में स्थित पठार कौन सी है, तो कोलोराडो का पठार है आपका। ग्रेट बेसिन के पठार के दक्षिण में कोलोराडो का पठार है। अगला है कि किस पठार को एशिया माइनर का पठार कहते हैं दोस्तों, तो ईरान के पठार को, ठीक है, ईरान के पठार को कहते हैं एशिया माइनर का पठार आपका। नेक्स्ट सवाल है आपका कि अनातोलिया का पठार किस पर्वत श्रेणी के बीच स्थित है, है ना। अनातोलिया का पठार, ये पूरे विश्व का पठार के बारे में दे दिया है आपको, तो अनातोलिया का जो पठार है ये है आपका पोंटिक व टारस के बीच में स्थित है। नेक्स्ट है कि किस पठार को टर्की का पठार कहा जाता है, तो अनातोलिया के पठार को क्या कहते हैं, टर्की के पठार कहते हैं। और इसके ऊपर वाला प्रश्न था कि अनातोलिया का जो पठार है ये किस श्रेणी, पर्वत श्रेणी के बीच में है, तो पोंटिक और टरी से। नेक्स्ट है कि किस पठार को दोस्तों मालागासी का पठार कहते हैं, तो मेडागास्कर पठार। देखिए मेडागास्कर बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है आपका, मेडागास्कर। मेडागास्कर कहाँ पड़ी है बताइए तो, मेडागास्कर जो आपका एक द्वीप है ना, मेडागास्कर क्या है, तो ये एक द्वीप है दोस्तों, है ना। मेडागास्कर क्या है, द्वीप। तो मेडागास्कर आपको देखो यहाँ पर मिलेगा, मैं आकृति बना रहा हूँ और ये जो आप आकृति मैंने बताया आपका, तो ये अफ्रीका महादेश है आपका। अफ्रीका महादेश, दक्षिण अफ्रीका में चले जाइए, दक्षिण अफ्रीका के पूर्वी क्षेत्र में चले जाइए और इसके बगल में हिंद महासागर है। ये कौन सा महासागर है, हिंद महासागर है। और हिंद महासागर में ही आपको पड़ता है क्या, तो मेडागास्कर। ये है मेडागास्कर द्वीप आपका, ठीक है। मेडागास्कर जो द्वीप है ना, इसके बारे में एक सवाल और पूछा जाता है कि मेडागास्कर जो है ये चौथा सबसे बड़ा द्वीप है, है ना। विश्व का चौथा सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है, तो वो उसका नाम है मेडागास्कर। और पहला नंबर पे कौन था, तो अभी आपको बताए थे ग्रीनलैंड, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों, नेक्स्ट प्लस प्रश्न है कि चियापास का पठार किस महासागर के तट पर स्थित है। प्रश्न क्या है कि चियापास का पठार किस महासागर के तट पर है, तो प्रशांत महासागर। आकृति कैसी है प्रशांत महासागर की, तो वो याद रखिएगा, वृत्त या वो जीरो कुछ भी दे सकता है। नेक्स्ट है कि भारतीय प्रायद्वीप पठार किसका एक भाग है, तो गोंडवाना का। अभी आपको बताए थे गोंडवाना लैंड के बारे में, है ना। जो हमारी पृथ्वी पहले क्या थी, तो एक पेंजिया के रूप में थी, है ना। इसके दक्षिण वाले भाग को कहा जाता था गोंडवाना लैंड, है ना। दक्षिण वाले भाग को क्या कहते थे, गोंडवाना, और उत्तर वाले भाग को कहा जाता था अंगारा लैंड आपका, ठीक है, अंगारा लैंड इसको कहते थे आपका। तो ये जो गोंडवाना जो लैंड है दोस्तों, ये आपका भारतीय प्रायद्वीप का आपका भाग है। भारतीय प्रायद्वीप का मतलब क्या होता है, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। ये वाला जो क्षेत्र आप देख रहे हैं ना त्रिभुज की आकृति का, इसको कहते हैं दोस्तों भारतीय प्रायद्वीप, है ना। ये ये क्या है आपका, भारतीय प्रायद्वीप का भाग है। और भारतीय प्रायद्वीप जो है ना, यही आपका मुख्य भारत है, मुख्य भारत आपका यही है, ठीक है। और ऊपर वाला जो भारत है ना, ये आपको बाद में निर्मित हुआ है उसका, ठीक है। मुख्य भारत आपका यही है, बहुत पुराना भारत है आपका ये, ठीक है। तो ये है आपका गोंडवाना लैंड का हिस्सा, याद रखिएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल था, कई बार पूछा गया है। अगला है कि किस पठार को ज्वालामुखी पठार कहते हैं, तो मैक्सिको का पठार, नाम ही है मैक्सिको का पठार, तो ये मैक्सिको में ही होगा आपका, है ना। और मैक्सिको कहाँ पर ही है, तो मैक्सिको उत्तर अमेरिका में ही पड़ता है, उत्तर अमेरिका महादेश के अंतर्गत आता है आपका मैक्सिको, तो वहीं पर है आपका, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है कि मंगोलिया के पठार के मध्य में स्थित पर्वत कौन सी है, तो मंगोलिया पठार के मध्य में जो स्थित पर्वत है वो उसका नाम है मिनसान व होलान पर्वत, ठीक है। ये चीज़ आप याद रखिएगा। चलिए तो आज दोस्तों हम इतना ही रहने देते हैं, और आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। और आप सभी से जो एक रिक्वेस्ट था, CAREER PARIWAR के तरफ से एक रिक्वेस्ट है, हमारे जितने भी पुराने साथी हैं, जितने नए साथी हैं, है ना, अगर आप और भी अच्छे तरीके से तैयारी करना चाहते हैं तो आप सभी के लिए बहुत जल्द दोस्तों एक डिजिटल बोर्ड की व्यवस्था की जा रही है। उसमें खर्च थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है, अभी हमारे पास उतना खर्च एफर्ट करने का नहीं है उतना मेरे पास से, तो इस वजह से आप लोग से थोड़ा सा सहयोग मांगा जा रहा है। अगर आप लोग सहयोग कर देते हैं तो बहुत अच्छी बात है। और बहुत सारे लोग किए हैं, है ना, अभी चालीस पचास लोग सहयोग कर चुके हैं, ठीक है। तो आप लोग जितना ज़्यादा हो सके सहयोग करें, क्योंकि उसमें खर्च ज़्यादा आता है, है ना। अगर दस बीस पचास हज़ार का रहता तो मैं खुद ही उसको लगा देता, आप सभी से मांगने की ज़रूरत नहीं थी, है ना, क्योंकि आप लोग इतना प्यार दे रहे हैं, इतना आप लोग सहयोग कर रहे हैं, है ना, ये बहुत बड़ी बात है। और थोड़ा सा और भी हमें पता है कि आप लोग सहयोग ज़रूर करेंगे। और तो जो भी आपसे बन पड़े, ऐसा नहीं कि आपको हज़ार रुपया ही देना है, जो भी आपको इच्छा हो, सौ पचास, है ना, दो सौ, पाँच सौ, हज़ार, जो भी आपकी इच्छा हो ज़रूर सहयोग करें, ताकि आप लोग को जल्द से जल्द दोस्तों एक डिजिटल बोर्ड पर पढ़ाया जा सके। देखिए ये नंबर आपको दे दिया गया है, seven eight five seven eight two four three one zero, ये हमारा नंबर है और आप इस नंबर पे बात भी कर सकते हैं। ये मेरा ही नंबर है, पर्सनल नंबर है, व्हाट्सएप नंबर भी यही है, ठीक है। और हमारा फ़ोन पे नंबर भी यही है, गूगल पे भी यही है, पेटीएम भी यही है, व्हाट्सएप पे यही है, अमेजन पे यही है। जिस प्रकार से आप पेमेंट करना चाहें इस पर कर दीजिएगा और स्क्रीनशॉट हमारे व्हाट्सएप पर भेज दीजिएगा, ठीक है। वहाँ आपको आपका नाम नोट कर लिया जाएगा और जब भी क्लास होगी तो आप लोग आपका आप लोग का नाम लिया जाएगा, ठीक है। तो आप लोग थोड़ा सा सहयोग कीजिएगा ताकि आप सभी की क्लास निरंतर चलती रहे। और दोस्तों जो लोग हमारे नए साथी हैं और अभी ग्रुप में नहीं जुड़े हैं, आप लोग जुड़ना चाहते हैं, तैयारी करना चाहते हैं प्रधान शिक्षक प्रधानाध्यापक की, तो आप हमारे यहाँ जुड़ सकते हैं। हमारे यहाँ क्लास चल रही है और पूरी तैयारी चल रही है। और आगे जब डिजिटल बोर्ड खरीद लेंगे ना, तब तो फिर कुछ कहना ही नहीं है, है ना। फिर तो आप लोग को एकदम हवा में उड़िएगा, फिर कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। बस थोड़ा सा आप लोग सहयोग करें, कुछ दिन आप लोग धैर्य रखें और उसके बाद हम बहुत जल्द ये आपको व्यवस्था कर देते हैं, ठीक है। जो नए साथी हैं तो तीन सौ इक्यावन पे करके हमारे नए ग्रुप में जुड़ सकते हैं और उनको सभी नोट्स पी डी एफ मिल जाएगा, है ना। और तीन सौ इक्यावन कैसे पे करना है तो इसी नंबर पे पे करना है आप लोग को भी, जो नए साथी हैं, गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम किसी भी माध्यम से, और स्क्रीनशॉट लेकर के इसी नंबर पर आप भेज दीजिएगा। दोस्तों हमारा यूट्यूब चैनल है career pariwar, तो वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा दोस्तों। चलिए तो आज हम इतना ही रहने देते हैं और फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में। हाँ, तब तक के लिए good night, good bye, take care. कल दोस्तों इसी नंबर इसी चैनल पर नौ बजे आप लोग जरूर आइएगा, है ना। तब तक के लिए good night, good bye, take care, धन्यवाद।